जांसी के महरानी लक्ष्मिपाई मेडिकल कॉलेज में हुए अगनीकांड में दस बच्चों की मृत्यू के मामले में डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक ने बड़ी कारिवाई की है डिप्टी सीम के निर्देश पर कठेट चार सदस्य कमेटी की जांच रिपोर्ट के अधार पर कॉलेज के प्रधानाचारे को हटा दिया गया है साथी कॉलेज के मुख्य जिकित्सा अधिक्षक को आरोप बंद्र एम तीन अन्य को निलंबित कर दिया गया है डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक ने बताया कि जांसी मेडिकल कॉलेज में हुई खटना को लेकर सरकार बेहत समवेद इंशील है पीडित परिवारों को हर संभव मदद उपलब्द कराई गई है उन्हें बताया कि इस संबंथ में जिकित्सा शिक्षा एम प्रशिक्षन महानिदेशक किंजल सिंग के निद्वित में चार सदस्य जांच कमीटी का कटन किया गया था जांच रिपोर्ट के अधार पर कॉलेज के कारवाहक प्रधानचार्य डॉक्टर नरेंदर सिंग सेंगर को पद से हटा दिया गया है उन्हें जिकित्सा शिक्षा विभा के महानिद्यशाले से संबध किया गया है साधी मुख्य जिकित्सा अधिक्षक डॉक्टर सचिन महुर को आरोप पत्र दिया गया है वहीं कॉलेज के जूनियर इंजिनियर संजीत कुमार, NSUI वोड की नर्सिंग सिस्टर इंचार्च संधियाराय और मेडिकल कॉलेज की प्रमुक अधिक्षक डॉक्टर सुनीता राठोर को ततकाल निलंबित करते हुए आरोप पत्र दिया गया है कॉलेज में बाल रोग विभाग अधिक्ष डॉक्टर ओम शंकर चॉरसिया सजरी विभाग के सह आचारे डॉक्टर कुलदीप चंदेल वै विधुत प्रभारी अधिकारी को आरोप पत्र देकर उनकी भूमिका की जांच के लिए मंडलायुक्त चांसी को जांच अधिकारी बनाया क्या है आपको बता दें कि 15 नवंबर को चांसी स्थित महरानी लक्ष्मिवाई मेडिकल कॉलेज के एनिस्योई वार्ड में आग लगने से दस बच्चों की मृत्य हो गई थी हाथ से के तुरंद बाद डिप्टी सीम रजेश भाठा कटना स्थल पर पहुंचे थे और पेडित परिवार को सांत्वना दी थी साथ ही दोशियों पर कारिवाई का आश्वासन भी दिया था इस खबर में बसिता ही ये खबर आपको कैसी रगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं देश दुनिया के तमाम बड़े खबरों के लिए देखते रहें अमर उचाला अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें